नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अपने YouTube channel Siksha Hub में। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा कि CHS entrance exams, मेरे बच्चे CHS entrance exams ना बोलकर CHS का जो admission प्रोसेस है वो e lottery and merit base पे होने वाला है। मेरे भाई, आप तो जान रहे हो कि मेरिट बेस पे कैसे admission होगा, लेकिन बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि सर बता दीजिए कि E-Lottery प्रोसेस क्या है 2022 के लिए। यानी कि बच्चे यह जानना चाहते हैं, क्या जानना चाहते हैं ज़रा गौर से सुनिएगा। मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि बताने के लिए कि भैया E-Lottery सिस्टम क्या होता है, इसका क्या प्रोसेस है। तो मैं सारी क्वेश्चंस को, सारी आपकी क्वेरीज को लेकर आया हूं इस वीडियो में। और अगर आप इस वीडियो पे क्लिक किए हैं तो फाइनली मुझे उम्मीद है कि आप इसके बारे में जानना चाहते हैं, ठीक है, इससे जानने की चाहत आप रखते हैं। तो हम लोग जानेंगे कि E-Lottery kya hai, यानी कि E-Lottery जो सिस्टम अपनाई गई है, जो पद्धति अपनाई गई है बच्चों को admission लेने के लिए, यानी कि उनके भविष्य के साथ खेलने के लिए, जो BHU प्रशासन है पूरा तय कर लिया है कि बच्चे के क्वालिफिकेशन को ना देखकर उसके भविष्य के साथ खेला जाए, भले ही उसका क्वालिफिकेशन यानी कि उसके अंदर टैलेंट कितना हो, लेकिन हमको उससे मतलब नहीं है। और तब बोला जाएगा कि यार, यानी कि आप बताओ यार कि अगर ऐसे किया जाएगा बच्चों के साथ तो क्या रोज़गारी हमारे इंडिया में नहीं होगी तो क्या कहीं और होगा? नहीं होगा। लेकिन जब बच्चे चाह रहे हैं पढ़ना तो इन्होंने ऐसा सिस्टम ला दे रहा है कि बच्चे को पढ़ने से मन भटक जा रहा है और बच्चे नहीं चाह रहे हैं कि हम पढ़ें। ऐसे ऐसे प्रशासन हमारे देश में हैं, खुद के बारे में सोचते हैं, किसी और के बारे में नहीं सोचते। उनको तो मालूम है कि मेरे बच्चे तो कहीं बड़े बड़े स्कूल और कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, यहाँ से तो उनको कुछ लेना देना है नहीं, जिसका है वो अपना सोचे। तो देखिए मैं बताता हूँ कि आखिर E-Lottery कब, कहाँ और कैसे होगा। पहला पॉइंट ये है, यहाँ हम डिस्कस करेंगे। दूसरा पॉइंट हमारा है कि E-Lottery से सिलेक्शन कैसे होता है, ये भी डिस्कस करेंगे। E-Lottery का रिजल्ट कब पब्लिश किया जाएगा और इसका E-Lottery जो है यह कब खेला जाएगा। आखिर इसमें सारे पेरेंट्स को बुलाए जाते हैं और सारे बच्चों को बुलाए जाते हैं, इस पे भी डिस्कस करेंगे। और क्या फाइनली क्या अगर हम फॉर्म डाले हैं तो उम्मीद है कि सारे बच्चे का ही रिजल्ट हो जाएंगे। इस सारे बातें पे मैं चर्चा करने वाला हूँ। तो प्लीज़ अगर आप वीडियो पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को देखिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसा ही इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो चैनल को साथ ही साथ सब्सक्राइब करके और बगल की घंटी को भी प्रेस कर दीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, चलिए अपने वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम बताते हैं। पहला पॉइंट जो मैं लिया था कि E-Lottery kya hai. बच्चे मेरे, क्या बताऊंगा मैं आपको कि E-Lottery kya hai. E-Lottery यानी कि ई से आप जान जाओ कि यह एक ऑनलाइन माध्यम है, क्या एक ऑनलाइन सोर्स है, इसी के तहत आपको admission दिया जाएगा। आखिर E-Lottery कैसे खेला जाएगा, यानी कि E-Lottery से सिलेक्शन कैसे होगा। मेरे भाई आप एक बात जान जाओ यहाँ जो बच्चे होंगे क्लास सिक्स्थ एंड नाइन्थ में, यानी कि छठवीं एवं नौवीं में जो भी बच्चे हैं वह कैटेगरी वाइज उनको बांटा जाएगा, कैटेगराइज किया जाएगा। ओके, यानी कि अगर आप यहाँ देखो, मैं बता दूं, यहाँ तीन कैटेगरी बांटा जाएगा। एक होगा हमारा जनरल, एक हो, एक होगा हमारा एसटी, एक होगा हमारा एससी। अब बोलोगे मेरे भाई कि ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कहाँ जाएगा, तो यह सभी के सभी हमारे कहाँ आ जाएंगे, इस जनरल वाले कैटेगरी में ही। लगभग अप्रॉक्स मैं मानता हूँ कि इसी कैटेगरी के आसपास रहेंगे, ज़्यादा उनको छूट नहीं दिया जाता है, तो मैं मानता हूँ कि वह जनरल कैटेगरी में ही होंगे। ओके, तो अगर हम इस कैटेगरी को उठाकर देखते हैं तो अब बच्चे जितने भी फॉर्म भरे होंगे उनका एक कंप्यूटर में उनका नाम लोड कर दिया जाएगा, लोड कर दिया जाएगा और सारे बच्चे का नाम, मानते हैं कि यहाँ दस हज़ार बच्चे यहाँ जनरल और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस माने कि लगभग बच्चे हैं, ठीक है। एसटी और एससी की बातें अभी हम नहीं कर रहे हैं। ओके, यहाँ बच्चे हैं, ठीक है, कितने, दस हज़ार मान लो, या मतलब मैं अप्रॉक्स मान लो दस हज़ार, ठीक है। और बच्चे हैं यहाँ, उनका पूरा नाम देखा दिख जाता है, ठीक है, दिखा दिया जाता है। और रही बात बच्चे की, सभी पेरेंट्स और सभी बच्चों को नहीं बुलाया जाता है। कुछ ऐसे पेरेंट्स होते हैं जिनको कॉल करके बुलाया जाता है। आप जान रहे होंगे कि दो चार ऐसे कहीं से पेरेंट्स को बुला लिया जाता है, नहीं तो उनकी एम्प्लॉयमेंट होते हैं, जो उनके मेंबर होते हैं वही सारे लोग होते हैं, यानी कि धोखाधड़ी तो होती ही है मेरे भाई। गरीब के बच्चे हैं, वह कहाँ से पढ़ेंगे सीबीएसई बोर्ड स्कूल में। अगर वो पढ़ना भी चाहते हैं, अपने दम पे पढ़ना चाहते हैं, तो यह बीएचयू प्रशासन या उनका यहाँ वहाँ के जो बीसी हैं वह इन पे रोक लगाना चाह रहे हैं। देखिए ये तो यही बातें हैं, मैं खुलकर बोल रहा हूँ, जिनको विरोध करना है कर दे, नहीं तो आप इंट्रेंस कराओ मेरे भाई, क्या दिक्कत है आपको इंट्रेंस कराने में कि आप ये जुआबाजी लेकर आ रहे हो। तो यहाँ पे उनको क्या किया जाएगा मालूम है कि पूरे बच्चे का नाम दिखा दिया जाएगा और किसी एक पेरेंट्स को खड़ा कराकर पूछा जाएगा कि आप इस नंबर्स में एक नंबर को सेलेक्ट कीजिए, और वो पेरेंट्स जो गार्जियन होंगे वहाँ पे गए होंगे वह सोच समझकर किसी एक नंबर को सेलेक्ट कर लेंगे। मानते हैं कि वह नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं इलेवन, ठीक है, यानी कि ग्यारह नंबर। ओके, क्या इलेवन नंबर वह सेलेक्ट कर लेते हैं, तो उस इलेवन नंबर को लॉक कर दिया जाएगा और उस नंबर को रिफ्रेश किया जाएगा, रिफ्रेश किया जाएगा, ठीक है, रिकॉल किया जाएगा। ऐसे करके कुछ होता है उसमें जो सिस्टम मतलब सेटिंग है वैसे किया जाता है और कंप्यूटर जो है खुद ही पब्लिश कर देता है कि रैंक वन, रैंक टू, रैंक थ्री पे कौन कौन से बच्चे का नाम है, वो खुद पब्लिश कर दिया जाता है। अब बच्चे सोच रहे होंगे, क्योंकि बच्चे आप बहुत छोटे हो, नादान हो, आपको मालूम नहीं कि आखिर रैंक क्या होते हैं। जो बच्चे को मालूम है प्लीज़ नाराज़ ना होना कि मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको मालूम नहीं है, और जिनको मालूम नहीं हो वो गौर से सुनना, और जिनको मालूम है अच्छी बातें हैं, ठीक है।
रैंक मन होता है मेरे भाई कि अगर आपके CHS class 6th में 20 सीटें हैं और ऐसे 20 सीटें अगर आपका रैंक 15 आ जाता है तो आप उस रैंक के अंडर हो और आपका एडमिशन पक्का निश्चित होना ही होना है। और आपका जो रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा वो किया जाएगा एक वेटिंग लिस्ट और एक किया जाएगा कंफर्म लिस्ट, ठीक है। तो जिनका भी कंफर्म लिस्ट में नाम होगा उनका ऑफिशियली बात है कि उनका एडमिशन निश्चित होना है। और जिनका वेटिंग लिस्ट में है, अगर कंफर्म वाले लिस्ट से बच्चे का नाम से अगर सीटें बच जाती है तो वेटिंग लिस्ट में सबसे जो ऊपर होंगे उन कुछ बच्चों का एडमिशन होना निश्चित है। आप तो जान गए कि आखिर E-Lottery सिस्टम क्या होता है, कैसे सिलेक्शन होगा। जान जाइए कि एक तरह का यह फ्रॉडबाजी है मेरे ख्याल से, नहीं तो इंटरेस्ट लो मेरे भाई, ठीक है। नेक्स्ट आइए, E-Lottery कब, कहाँ और कैसे होगा, आप तो जान गए कि कैसे होगा और कब होगा। तो 18 मई को होगा, सॉरी 28 मई को होगा, ठीक है। और इसका जो रिजल्ट पब्लिश होगा 30 मई को होगा, ठीक है। और यह होगा हमारा BHU में होगा, ठीक है, BHU में होगा। ओके मेरे भाई, आप जान गए, ठीक है, कि BHU में होगा। कैसे होगा ये भी जान गए बच्चे, आपका परेशानी दूर हो गया। मुझे उम्मीद है कि आपकी परेशानी दूर हो गए होंगे। लेकिन एक बात मैं कहना चाहूँगा कि जो बच्चे CHS entrance exams देना चाहते थे बट एग्ज़ाम ना हुआ, और अगर कोई भी एग्ज़ाम्स देना चाहते हैं, किसी भी सेंट्रल स्कूल्स का एग्ज़ाम देना चाहते हैं और उसका प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसका प्रिपरेशन तैयारी तैयार करूंगा आपको, मैं आपको गाइड करूंगा, मैं आपको तैयारी कराऊंगा उस स्कूल्स के लिए। एक इकलौता हमारा CHS नहीं है मेरे भाई कि आप अपना पूरे भविष्य को CH, अगर आप ऐसा नहीं ना है कि आप CHS में पढ़ोगे तो ही आप अपना भविष्य को संवार सकते हो, ऐसा नहीं है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, यानी कि आपसे प्रार्थना है कि आप जो आ, मतलब कि यानी परेशानी में हो उसको दूर करो और आगे के भविष्य के बारे में सोचो। छोड़ो E-Lottery सिस्टम, जिसको इंटरेस्ट है वह जाकर फॉर्म भरे, जिसको इंटरेस्ट नहीं है प्लीज़ अदर स्कूल्स का तैयारी प्रिपरेशन चालू कर दीजिए। तो चलिए फाइनली मैं आपको बता चुका हूं कि आखिर E-Lottery सिस्टम क्या है। तो थैंक यू बच्चों, मिलते हैं फिर ऐसा ही कोई आ, अगले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दो। अगर ऐसा ही इन्फॉर्मेशन चाहते हैं या तैयारी करना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल के घंटी को प्रेस कर लीजिए। Thank you, bye bye.